जय स्री राधे तो यही मंदिर ना जो सुनील दत साब ने बनवाया है तो यहाँ पर लिखा हुआ है सोम दत यही वो घर है जो संजे रत का घर है तो काफी ज्यादा बड़ा कॉलेज है जो हमारे सुनील दत साब ने बनवाया है जब उनने पहले फिल्म बनवाई है तो देख सकते हैं यह है स्टेशन का नजारा और इधर सामने यहाँ पे लिखा हुआ यह यमुना नगर जगाधरी पूरा नजारा और अभी हम लोग यह देख सकते हैं आप कुल्फी यह पांच रुपे के कुल्फी है जो की बहुत जादा टेश्टी है और अभी हम पहुँच चुके हैं संजेदत के गड़ में तो अभी हाँ से निकलते हैं यह कुल्फी खतम करने के बाद दोस्तों कुल्फी खाली है और उसके बाद में हम लोग निकलेते काफी राद में आकी तकरीबर आट वजे की तरफ खाना कहा है तो काफी तेज भूख लगी है क्या दूसरा दिन है और अभी बारा बज रहे हैं तो हमने सोचा पहले खाना वाना खालेते हैं और फिर यहां दोस्तों इस होटल में खाना खा चुके हैं जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा राजिस्थानी बैस्नोड़ाबा और चौराहे के पास अगर आप देखेंगे तो यहां पर लिखा है महा महीं महराजा अग्रसेंजी का महराज और उनका स्टेचू बना हुआ हुआ देख सकत रहा थे में गेट की तरह अभी हम वह को उस पार जाना है तो अभी चले निकलते हैं तो दोस्तो फाइनली अभी हम गाओं के अंदर पहुच चुके हैं जैसा कि आप देख सकते हैं जो आटो है वो साइड में वहां पे लगा हुआ है और जो संजेदत का गाओं है अभी हम वहां पहुच चुके हैं और आप तीछा का नजारा देखेंगे तो यह सड़के चैनल पहली वा रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रस करके आल कर ले तो चलिए अभी वैक कैमरे पर चलते हैं तो यह देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है और यहां पर हमारे सुनील दद के बारे में बहुत सारी चानकारी दी गई है जैसा कि चैनल पर अंगल जी इस गाउं में ने कितने दिन रहे हैं यहां तो थोड़ी रहते थे ते खेंगे रात को फिपड़ी यह तर बाद आधम दो खाल गाउं में रुकते भी नहीं थे ना क्यावाल पहाले हैं तो बहुत बड़ी अ इससे पहले संजेदत यहां पर कबाहिते हैं जब आए हैं यहां उसके बाद से कबसे नहीं आए यहां पर नहीं अब तो आए दिन फिर दो कर्द में कुछ पुगे दे हो जेल में, पेर नी आए, हमेरे न के लिए जबाना वाई जदक अनी थी ये सड़के उनी ने बनवाई definis जबूड़ों के बाप निए सजय ने बनवाई है क्योंकि आपे सांसा दुरह ना पच्पन शपन की बाद है शूंही उनी ससाथी डीना राधी से पहले उनने jourके शॉद्वधा रहने बहले त॑बहों ही नर्गीजिजिजी से में आप पुलिस का पेरा जादा था पुलिस का पेरा तो ही थी इतने बड़े अस्ति है उनको ऐसे के लिए तो टी दी पर द्रहने की जगह नहींग थे दो सब्सक्राइब लोग आ जाते होंगे चारे पूल जोंके लड़के लड़कों को ज्यादा करेज होता है तैक तेक कोंदा कॉल सुड़े लिए बने एम तक हम गों के कम किया है काम नहीं क्या हुग देख से देख से तैंप दो कमा एंद ऊटे उए ज तो पूलइस होती ते पास से पिछ्छा टाकारे पिछ्छा टाके पिछ्छा टाकी जिएँगे वांगों कैसे जलेगे जो नस्दिक जले की तिक नहीं है जब उन्हों नहीं पहले फिल्म रोए खिर करवा लिते अपने कोई के लिए आदमें के बसात्त अन्नी उते जाने आने एंगे उनकी माव बिमार उकि उनका उपरेट्शन यहीं हुआ था जगादरी में डोक्टर हरवाट थे उनकी डेफ हो चूगी उन्होंने उनका आप आपड़ेशन के आप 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 अस्पाल भी ब पर फिर बना देते हैं लेकिन जहां कोई की तरफे कुछ जमीन निम्स दी गई उनको कुछ कीम थी भी ऑस्पिटल बनाया जाके कलाना ओर यह पास यह दा खना भी यहीं बना था वह उधरी बना था इसमारे यहां तो बस पंचयती जमीन नहीं पुद आप पंचयती जमीन कम सब्सक्राइब करें लेकिन यह सोब आगया प्राप्त हुआ यहां सब्सक्राइब लेकिन जैसे कोई भी एक्टर वगेरा उनको अपने गाहों से बहुत प्यार होता है आते जाते हैं लेकिन जब यह उनकी टैथ वह उनकी मदर की बहुत एक्टर रहा हुए थे यहां अपसोर्स के लिए उनके लेके गए पैदल गए हम भी साइब पीछे थी ठोटे तो उनकी यहां नंगे पैर गए यहां से जमना तक जमना जमना तक वहीं उनकी समाधी बगएरा बनाई तो अ आप पर थोड़ा सा वो लगता है कि हाँ जहां का बच्चा है प्राउड फील करते हैं आप बिलकुल करते हैं वह आप भी यहां इते स्कूल में एक बार फ्रंक्शन हुआ था था निल्दत साहब उन्होंने बोला था मेरा गाउं मिनी इंडिया है मिनी इंडिया है क्योंकि अब भाई चलने वाला है और घर दिखाता है तुमने देखा है उनको संजेदत के किता जी को नहीं देखा कि दोस्तों देख सकते हैं यहां का नजारा काफी अलग खुबसूरत है और अभी हम चलने वाले हैं अच्छा है यह नीरा जिसमें गेट लगाए इसमें कोई रहता नहीं क्या अभी सौमदत लिखा हुआ है यहां पर यह सौमदत कौन है उनके भाई है क्यों है नहीं बता देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है सौमदत यही वो घर है जो संजेदत का घर है तो फाइनली गाईस दादा जी से थोड़ी बहुत बात चीत हुए और उन्हेंने काफी जादा जानकारी दी संजेदत और सुनील दत और उनकी मा नर्गिस के बारे में जो कि संजेदत क जानकारी दी और बताय की गर जो है यहां से चले जाओ राइट में जाके गली में है तो घर जो है यह सामने आप देख सकते हैं जो गेट आपको देख रहाया है इस में सुनील दत और उनकी संजे दत की मा नर्गिश जी रहती हैं चली अभी बे कैमरे पर चलते हैं और घर का नजारा दिखाते हैं आपको अच्छे दोस्तों यह है आप देख सकते हैं यही सुनील दत जी का घर है जब क्या हुआ था जब बटवारा हुआ था तब उन्होंने इस गाउं में आके रहे थे जो की उनका पैत्रिक गाउं है और जो संदेजसिंग साहब हैं वो उनका जनम जो हुआ है वो मुंबई के अंदर हुआ है और वो यहाँ सिर्फ अपने मा के और उनके पिता की जब यहाँ पे अस्तियां यानि समाधी बनाई गए थी तब आये ऐसा गावालों का कहना है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सुनील दत जी का नाम नहीं लिखा हुआ है यहाँ पर लिखा हुआ है उनके जो भाई हैं सोम दत का नाम लिखा हुआ है और आप देख सकते हैं इन्होंने काफी फिल्मा में भी काम किया है लेकि भी रह चुके हैं और उसके बाद उन्होंने यहाँ पर कहा है जैसा कि अन्कल ने बोला था कि यह मेरा गाउ एक मिनी इंडिया है ऐसा बोला था उन्हों ने यहाँ पर जब वो आये थे और यहाँ पर f bay फिलम भी सूट हुई है इस गाउं के अंदर जैसा कि अंकल ने हमको बताया था और घर के बारे में बात करें तो यहां पर अगर आप देखेंगे अच्छे से तो यहां पर ताला लगा हुआ है आप देख सकते हैं और इसके अंदर जो है कोई भी हमको लगता भी नहीं रहता है सारे के सारे लोग कहा रहते हैं इ से नीचे से दिखा रहे हैं अगर घर देखेंगे तो काफी जादा अंदर खूबसूरत बना हुआ है और इटे के चट्टे वगेरा लगे हुए घर के अंदर और काफी बड़ा घर है आप देख सकते हैं तो इसी के अंदर कभी रहते थे हमारे सुनील दत जो की बहुत बड़ घर में विताए हैं लेकिन अभी क्या है ये गर पूरा का पूरा बंद पड़ा है जैसा कि आप देख सकते हैं आपने जो है ताला लगा हुआ है तो दोस्तों गाउं में काफी देर घुमने का बाद एक छोटा सा लड़का था उसे ने बताया कि जो सुनील दत हैं हमारे उन लग रहा है जो मंदिर है उन्होंने वो अंदर की साइड बनवाया लेकिन ये बाहर से एक हॉल टाइप का दिख रहा है अंदर चलेंगे और जो बाहर का गेट है वो अभी मंदिर की तरीके से सजाया नहीं गया है और इस साइड में आप देखेंगे तो प्लास्टर वगेर और इधर आएंगे तो देख सकते हैं इसका काम चल रहा है छोटू अच्छा ये पूरा का पूरा उन्होंने बनवाया है या फिर अभी जो बनना वा रहे है यह गाउवाले इसमें बनवा रहे है उन्हीं का सारा का सारा बनवाया हुआ है अच्छा पहले उनका बनवाया थ तो आप राधा कृष्ण जी की मूर्ती है और बहुत ही अच्छा बहुत ही खुबसरों नजारा आपको देखने को मिल रहा होगा जैस्री राधे तो यही मंदिर है ना जो सुनील्द साब ने बनवाया है और यह बाहर का जो यह वाला होल है यह भी बनवाया गया ना सायद ल सुनील्द साब नहीं वाले तो अब हम देख सकते हैं राज की प्रात्मिक पार्टा साला तो अभी हम अंदर चलते हैं के तो नजारा वहर का देख सकते हैं और जिस प्रकार है जहां पर हमारा त्रंगा जंडा वगेरा कि इस टोची वगेरा बने हुआ है और यहां पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ लिखा हुआ है और गेट का नजारा आप देख सकते यह है तो यह वही स्कूल है जो हमारे सुनील्दत साब ने बनवाया है ना ऐसा है इतने बड़े अभिनेता है तो उनके बारे में हर कोई जानता है स्कूल का नजारा काफी ज्यादा सुन्दर है और आप देख सकते काफी बड़ा स्कूल है इदर भी कौन सा स्कूल है इस अच्छा इन्हें प्राइमरी है वो यह वाला बनवाया है उन्होंने यह सारा ही एक सारा ही उन्हीं ने बनवाया है और इधर हमको लगता है यह पुराना हो गया तूटने वाला होगे ना इसमें पढ़ाई नहीं होती है अब अच्छा इसमें रोज क्या होता है रोज पढ़ाई बगर होती है संडे इसलिए बंद है अच्छा जी और आगे देख सकते हैं यह कॉलेज है इसमें इधर लिखा हुए राजगी वरिष्ट मादमिक विद्याल है गाउं मंडोली आप देख सकते हैं यह है पूरा कॉलेज का नजारा और थोड़ा आगे चलेंगे तो इधर थोड़ा फार्ग जैसा बनाए गया है अभी हम आपको पूरा स्कूल का नजारा दिखा देखते हैं तो देख सकते हैं स्कूल का नजारा जो है काफी ज्यादा सांदार है आप देख सकते हैं और यह यह वो है जो राजगी व ये 12th और 10th नाइन्थ वालों के लिए देख सकते हैं आपर इसका नाम जो है आप पड़े के देख सकते हैं तो काफी जादा बड़ा कॉलेज है जो हमारे सुनील दत साब ने बनवाया है मंडोली के अंदर देख सकते हैं तो दोस्तो ये छोटा सा आपको वीडियो कैसा लगा जिसमें हमने हमारे सुनील दत जिनका घर दिखाया जो कि अभी उनके भाई जो है वो रहते हैं उस घर में लेकिन इस समय तो वहाँ पर ताला लगा हुआ था जैसा कि आपने देखा होगा और जो गाउं के नजारे हैं ज जरूर बताना अगर दोस्तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रसकर के आल पे क्लिक कर लें क्योंकि ऐसे ही वीडियो हमारे चैनल पर आते रहते हैं तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए जैहिंद बंदे मा झाल झाल